साथ सो से जाधा किसानों की शहादत होने पर इस देश के प्रधान Μंत्री ने कहा था मुझे क्या मेरे लिए थोड़ी मर Gesprूं आपके लिए नहीं, आपकी वज़े से मरे थे, आपके एहिंकार की वज़े से मरे थे, आपके हट की वज़े से मरे थे, आपके कारण 700 से जाधा किसानों की शहादत हुई थी और वो सलसला अब फिर से शुरू हो गया। पहले ज्यान सिंग, फिर मंजीत सिंग, अब पंजाब के 21 वर्ष ये शुब करन सिंगी हर्याणा की निरंकुष बरबर पुलीस की गोली से हत्या हो गई किसके मत्य मढ़ा जाए गई है, कब पेट भरेगा आपका, कब मन भरेगा, कितने नौजवानों की शहादा तौर होगी, कितने किसान और बढ़ी होंगे जब आपके कलेजे को ठंड़क पहुचेगी, क्या मांग रहे हैं ये किसान, जो आपने वादा किया था उसी की तो पू आपनी बपौती समझ के हर रास्ता बंद कर दिया, कौन है ये निहत्य किसान, जो धर्ती का कलेजा फाड़कर जाड़ा, गर्मी, बरसात, ओले, आंधर, आतप में फसल उगाता है, आपको और हमारा पेट भरता है, कौन है ये किसान, ये वो निहत्य लोग जिनके बच्चे जिनके लड़के सरहग पे हमारी सुरक्षा करते हैं, और जब उनका शव आता है, शहादत के बाद तो तिरंगे में लिपट कर आता है, दोसों से जादा किसान खायल हो, आप ये दरजल से जादा किसानों की आपकी रोशनी, आपकी पुलीस की छर्रों की वज़े से चली ग आपको, कहां से आती है तनी बरबरता, ये दुश्मन है आपके, ये ये आटिट्यूट तो आपको दिखाना था चाइना और पाकिस्तान को, जहाँ पर आपके मुझ से नाम नहीं निकलता है चीन का, अपने देश के किसानों के साथ इस तरहे दुश्मनी कौन निभाता है, आसु गैस के गोले, ड्रोन से देख देख के कौन ठेखता है, कौन सिमेंट की चक्तानों को वहां लगा देता है, कौन कीले गाड़ देता है, और हर वो आवाज जो किसानों के लिये खड़ी होगी, उसको बंद करने का काम आप कर रहे हैं, ट्विटर जो एक्स के नाम से अ क्या दिखाया आपको, उसके घर रेड करा दे, क्यों करा ही रेड, आपने तो उनको गवर्नर बनाया था, असलियत ये है, कि आपके मन में इस देश के अनदाता के लिए रत्ती भर आदर नहीं है, आपके लोग पिछले किसानांदोलन में उनको गालियां बखते थे, आज असलियत ये है, कि ये देश सब देख रहा है, इस देश में जिसने अनदाताओं से बैर मोल लिया है, वो जीता कभी नहीं है, याद नहीं है कैसे घुटने टिकवा दिये थे इनी किसानों ने और कैसे नाकरगर के आपको अपने तीनों काले कानून वापस लेने पड़े थ आप डरपोक हैं आप डरते हैं मोदी जी इन किसानों से और इसलिए डरते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि ये निहत्ये लोग जब उठ खड़े होते हैं सीना तान कर गोली खाने को तो ये बड़े बड़े ताना शाहों को उठा कर और उखार कर भेग देते हैं